Deadpool and Wolverine में हमें Wolverine के कई सारे variants दिखने वाले हैं तो इस से जादा क्या ही perfect time होगा Wolverine के alternate versions या कहलो variants के बारे में जान लेने का जहां सबसे पहले ही आता है Wolverine Pool I guess नाम से ही clear हो गया होगा कि ये variant Deadpool and Wolverine का combination है इस alternate universe में Logan के जगह Wade Wilson को adamantium clause मिलते हैं weapon plus program के थूँ and as expected इस character की पूरी personality Deadpool जैसी ही है बट पूरे पावस जो है वो exactly Wolverine के जैसे है हाँ healing factor में mean universe के Deadpool and Wolverine से ये character weak है बट हाँ on screen ऐसा कुछ दिख जाए तो भाई काफे interesting लगेगा next है Dakin या फिर Aki Hero अब देखो exactly ये Wolverine का variant तो नहीं है बट Wolverine का बेटा है हाँ इसके बारे में Wolverine को भी पता नहीं कि भाई उसका बेटा exist करता है पॉरन है वहाँ ऐसा ही होता है बट हाँ इसकी tragic story है जहाँ जब इसकी मा का death हुआ था तब Wolverine को पता ही नहीं था कि वो pregnant है और सिंस डेकन में healing factor था तो वो अपनी मा के death के बाद भी उसके womb में survive कर गया और आगे चलकर बुलवरीन को ही अपनी मा का death का reason मानने लगा इसके powers exactly बुलवरीन जैसे ही है बट इसका behavior as expected बहुत ज़ादा toxic nature का है जिम लोगन बुलवरीन का ये variant डेक्टिव लोगन के नाम से भी जाना जाता है आपने marvel का noir universe तो सुना ही होगा spider man noir सबसे ज़ादा popular है तो इसी universe में बुलवरीन का भी एक variant exist करता है जिसे सब जिम लोगन के नाम से जानते है ये एक private detective है and of course इसके पास हर तरह की mysterious and dangerous cases आते है unfortunately audience को बुलवरीन का ये परसोना पसर नहीं आया था तो ये variant ना के बराबर popular है और इसकी comics में भी उतनी कुछ खास appearance हुई नहीं है अब देखो noir universe के बात हुई है तो marvel manga verse हम लोग कैसे भूल सकते है क्योंकि इस universe में भी एक Wolverine exist करता है manga verse के बारे में आप नहीं जानते हो तो बस ऐसा समझ लो कि marvel वालों ने एक alternate universe बनाया है Japanese manga से inspire होकर and इसमें भी main universe जैसे सारे characters है यहाँ का Wolverine थोड़ा futuristic है क्योंकि at some point उसका एक हाथ कट जाता है जिसको एक prosthetic hand के साथ replace किया जाता है और इसमें जो claws होते हैं वो energy projection वाले होते हैं sort of light saber जैसे देन आता है patch Wolverine का version जो कि आपको upcoming movie में भी दिखेगा white coat वाले बंदे को आपने trailer में देखा ही होगा तो हाँ वही character है patch अब यह कोई alternate universe नहीं है बलकि main universe में ही Wolverine ने ये persona लिया था जब पूरे दुनिया को लगा कि X-Men मर चुके हैं तो उनके resurrection को छुपाने के लिए उनके comeback को छुपाने के लिए Logan ने अपना रूप बदल लिया था और आँखों पे patch पहनने लगा था अब since इसको X-Men के बारे में छुपा कर रखना था तो ये character अपने powers यूज नहीं करता था बलकि politics यूज करता था and sort of detective के जैसे अपने सारे काम करता था तो हाँ movie में देखते हैं कि Wolverine के इस variant को किस तरह से वहाँ यूज किया जाता है नेक्स्ट है Dark Claw अब देखो DC and Marvel ने मिलकर Amalgam Universe बनाया था ये बात मैंने कई बार बताई है जहाँ दोनों ही Universe के famous character को merge करके एक नया character बनाया था and इसका result था Dark Claw जहाँ इसे Batman और Wolverine को मिला कर बनाया गया इसकी story के शुरुआत बिलकुल Batman जैसी ही होती है ये अपने parent के death को वहाँ witness करता है बट लेटर कई सारे elements Logan के जैसे हो जाते हैं जैसे कि one of the major events Weapon X program का होना तो हाँ इस Batman के पास Bruce की रईसी भी है tragedy भी है और Logan के पावस भी है जो कि इसे और ज़ादा dangerous बना देते हैं Counter Earth Hawkeye Marvel Universe के one of the strongest character Franklin Richards को सब जानती ही हो जब इस character ने Counter Earth का creation किया था तो इसी pocket universe में भी कई सारे superheroes exist करते थे उन्हीं में से एक था Hawkeye फर्क सर्फ इतना था कि यहां Hawkeye Clint Barton नहीं बलकि अपना Wolverine था Since comics में Hawkeye मास्क पहनता है तो Wolverine का ये secret बस Captain America जानता था बट लेटर clause का use करने के चलते ये बात सब को पदा चल गई थी Mr. Murderhands माना जाता है कि ये character कभी एक समुराई हुआ करता था जिसको की curse मिला था अमर होने का Like all Wolverine और Gwen Stacy के universe में इस variant को Murderhands के नाम से जाना जाता है यहां ये character एक shield का agent रहता है एक main universe के लोगन से कह सकते हो कि इसकी एक बहुत ही अलग personality है एक quirky personality है Ultimate Wolverine Comics के ultimate universe में mutants man-made थे Like Captain America यहां super soldier program को replicate करने की कोशिश की जाती है जिसके result में इस universe का first mutant create हो जाता है और यही first mutant होता है Ultimate Wolverine हाला कि इस Wolverine में healing factor नहीं होती बट survival factor होती है सकता है and trust me comic books में इस Wolverine का fighting style, dialogues लोग सबसे जादा cool है Old Man Logan I guess इस variant के बारे में सब पहले से ही जानते हैं Comics में भी इस character की story one of the most popular है यह universe एक post apocalyptic world है जहां कुछी super hero survive कर पाए हैं उनी में से एक है हमारा Wolverine और यही Wolverine vs Hulk भी हुआ था जो की fans live action में देखने का कब से demand कर रहे हैं लेगिन हाँ Old Man Logan की story को एक अलग take दिया गया Old Man Venom के साथ जहां Old Man Logan की story line को एक अलग angle पे ले जाया गया जिसमें जब Bruce Banner Jr. को पता चलता है कि उसके पिता के साथ Wolverine ने क्या किया था तो revenge के लिए Logan की DNA से वो यहां एक clone बनाता है और यहां वो use करता है symbiote का and as a result हमें मिलता है Old Man Venom बस ऐसा समझ लो की Venom symbiote अगर Wolverine का host बन जाएगा तो क्या होगा और देखो यहां हम लोग इतनी Wolverine and Hulk की बात करी रहे हैं तो आज का last variant है Weapon H एक US Marine Clayton Cortis को capture करके उस पे experiments किये जाते हैं जहां target होता है कि कुछ ऐसे mutants बनाए जाएं जो की दूसरे mutants and superheroes को easily हरा सके and इसी की result में Wolverine के adamantium claws and Hulk के jeans को मिला कर हमें weapon H मिलता है जिसमें Hulk के भी powers है और Wolverine के भी तो हाँ आप समझी सकते हो कि ये कितना खतरनाक है ये दे Wolverine के 12 variants आपके favorite इनमें से कौन से हैं comment में जरूर बताना and वीडियो अच्छी लगी तो like and share जरूर कर देना Avengers 5 की major updates के लिए उपर वाली वीडियो देखें and Game of Thrones का युनिवर्स समझने के लिए नीचे वाली मैं जल्दी और ने वीडियो लेकर रहूंगा Till then Be DC, Be Nerd